Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. Indian coast guard new recruitment notification release हुआ है navik GD, navik DB and yantrik पद के लिए। सो, एक और न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है tenth and twelfth pass candidate के लिए। आप अगर इसके लिए एलिजिबल होते हैं तो ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा। अभी इसके ऑनलाइन application start नहीं हुए हैं, सितंबर में इसके ऑनलाइन application start होंगे, जो कि आप Indian Coast Guard की ऑफिशियल साइट से ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। इसका नोटिफिकेशन भी अभी आपको Indian Coast Guard की ऑफिशियल साइट पर देखने को नहीं मिलेगा। जैसे ही इसके ऑनलाइन application start होंगे, जो डेट रहेगी तब आप इसका जो नोटिफिकेशन है वो भी ऑफिशियल साइट पर देख सकेंगे। अभी इसका जो नोटिफिकेशन है डीएवीपी की ऑफिशियल साइट पर आ गया है। ऑल इंडिया जॉब है, ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो। No fees for S C S T candidate, जो S C S T candidate है उनके लिए एप्लीकेशन फीस भी माफ है, कोई भी फीस पे नहीं करनी होगी। अप्लाई डेट क्या है, एप्लीकेशन फीस क्या रहेगी, सिलेक्शन प्रोसीजर, एज लिमिट क्या रहेगी, ये सारे पॉइंट्स मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करूंगी। आप अगर इसके लिए एलिजिबल होते हैं, टेंथ या ट्वेल्थ बेस पर आप जॉब चाहते हैं, govt job है, अगर आप चाहते हैं तो इसका जो ऑनलाइन अप्लाई अप्लाई करने की जो डेट रहेगी आप इस पर अपडेट रहिएगा। उस डेट तक इसका नोटिफिकेशन ऑफिशियल साइट से आप चेक कर सकेंगे, या फिर अगर आप चाहें तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं भी इस पर जैसे ही इसका ऑफिशियल साइट पर नोटिफिकेशन आएगा मैं वीडियो अपलोड कर दूंगी, आपको फुली जो इन्फॉर्मेशन आपको उस वीडियो में दे दूंगी। वैसे इसमें क्या बेसिक पॉइंट्स हैं वो सारे मैं आपको अभी इस वीडियो में क्लियर करती हूँ। ओके, सो चलिए सबसे पहले हम इसमें देखेंगे ये जो नोटिफिकेशन है वो जो रिलीज हुआ है ये navik GD, navik DB and yantrik का जो बैच रहेगा zero one slash two thousand twenty three, दो हज़ार तेईस का जो बैच है इसके लिए ये नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है। ओके, इसके बाद अगर हम बात करें ऑनलाइन एप्लीकेशन की, क्योंकि ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा। ऑनलाइन अप्लाई करने की जो डेट रहेगी वो है आठ सितंबर 2022 से, 8 सितंबर 2022 से लेकर के 22 सितंबर 2022 तक आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। सो सितंबर का जो फर्स्ट वीक रहेगा इसमें आप इसकी ऑफिशियल साइट पर इसका जो नोटिफिकेशन है वो भी आप देख सकेंगे। 8 सितंबर से इसका ऑनलाइन application start है तो 22 सितंबर तक आप इसमें अप्लाई करेंगे। आपकी जो एज रहेगी वो भी जो last date है 22 सितंबर 2022 के बेस पर देखी जाएगी। टोटल वैकेंसीज एंड क्वालिफिकेशन, तो टोटल वैकेंसी इसमें 300 है, 300 है। क्वालिफिकेशन navik GD यानी कि जनरल ड्यूटी के लिए आप अप्लाई करते हैं तो ट्वेल्थ आपका पीसीएम से होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स से। navik DB के लिए आप अप्लाई करते हैं तो इसमें ओनली टेंथ बेस पर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। yantrik के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो इसमें आपका टेंथ पास होना चाहिए प्लस आपका डिप्लोमा, या ट्वेल्थ भी अगर आप हैं तो भी अप्लाई करेंगे, लेकिन ट्वेल्थ के साथ में आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। डिप्लोमा आपका electronics, mechanical, electrical, telecommunication, three या फोर ईयर का जो इंजीनियरिंग डिप्लोमा कोर्सेज हैं वो हो सकते हैं।
इसमें कौन कौन से डिसिप्लिन होना चाहिए, ये जैसे ही नोटिफिकेशन इस, इसकी ऑफिशियल साइट पर आएगा आप उसमें सारे जो डिसिप्लिन है कौन कौन से उसमें आपका डिप्लोमा होना चाहिए वो आप चेक कर सकते हैं। लेकिन ओनली ट्वेल्थ एंड टेंथ के बेस पर आप navik GD और navik DB में अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट देखेंगे, मिनिमम एज 18 है, मैक्सिमम 22 ईयर है। 18 से 22 साल एज लिमिट रखी गई है जनरल कैटेगरीज के कैंडिडेट के लिए। रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट यानी एस सी एस टी जो कैंडिडेट है उनको 5 इयर्स का रिलैक्सेशन रहेगा, ओबीसी कैंडिडेट को 3 इयर्स का। एक और बात मैं यहाँ पर क्लियर करना चाहूँगी, ये जो भर्ती आई हुई है इसमें ओनली मेल कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे, फीमेल कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई नहीं करेंगे, किसी भी पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है, ओनली मेल कैंडिडेट इसमें अप्लाई करेंगे। एप्लीकेशन फीस ढाई सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रहेगी अनरिजर्व्ड एंड ओबीसी कैंडिडेट के लिए। एससी एसटी कैंडिडेट जो रहेंगे उनको एप्लीकेशन फीस भी माफ है, कोई भी फीस पे आपको नहीं करनी होगी। सिलेक्शन प्रोसीजर में ऑल इंडिया मेरिट बेसिस रहेगा, जिसमें आपके 4 स्टेजेस रहेंगे, stage first, second, third and fourth. Stage first में आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा, स्टेज सेकंड में आपका पीएफटी होगा। जो स्टेज फर्स्ट रहेगी ये रिटन एग्जामिनेशन, इसमें आपका पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, biometric recording and then examination होगा। स्टेज सेकंड में आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा, जिन, जिसमें, अ, 1.6 किलोमीटर रनिंग रहेगी 7 मिनट्स में, 20 उठक बैठक और 10 पुशअप्स रहेंगे। फिर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन भी होगा। लेकिन जो स्टेज थर्ड है उसमें भी आपका document verification and medical examination होगा फिर से एक बार, एंड आपका इसमें शॉर्ट लिस्टिंग हो जाते हैं, सिलेक्ट हो जाते हैं, देन आपको स्टेज 4 में ट्रेनिंग रहेगी। सो ये आपका सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा। एग्जामिनेशन सिटीज़ आपको ऑल इंडिया में इसमें जो सेंटर लिस्ट दी जाएगी उसमें आप 5 सिटीज़ को चूज कर सकते हैं, आप जिसको भी प्रेफरेंस आप फिल कर सकते हैं। 5 सिटीज़ आप ऑप्शन रहेगा, जिसमें भी आप चाहें, जो भी आपके नज़दीकी है आप उसको फिल कर सकते हैं, चूज कर सकते हैं। सो, अभी इसके जो बेसिक पॉइंट्स है मैंने क्लियर कर दिए हैं। और हाँ, आपकी जो एज लिमिट रहेगी वो, अ, 1 मई 2001 से लेकर के 30 अप्रैल 2005 के बीच आपका वर्थ होना चाहिए, तो भी, तो ही आप इसके लिए जो एज क्राइटेरिया है उसमें आप, अ, आएंगे और इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। लेकिन अगर आप S C S T candidate हैं, ओबीसी कैंडिडेट हैं, तो आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा एज में। ओके, सो ये सारे पॉइंट्स मैंने क्लियर किए हैं। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हो, 8 सितंबर से ऑनलाइन application start होंगे। अगर आप एलिजिबल हैं तो इसकी Indian Coast Guard की ऑफिशियल साइट पर अपडेट रहेगा, या फिर मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.